प्रशिद मंदिर के नाम से भी जाना जाते हैं यह माजवाला का मंदिर बाकी माताओं के मंदिर की तुलना से अलग एवा मनोखा है ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पर मंदिर में कोई भी मूर्ती अस्थापित नहीं है यहाँ किसी भी मूर्ती की पूजा नहीं की जाती है इस मंदीर में धर्ती के अंदर से निकलती हुई नो जोआलाओं की पूजा की जाती है जो की माता की नो सोरूपों का परतिक माना जाता है इस मंदीर में जल रही नो जोआला में से एक जोआला बड़ी है जिसे मा जोआला का सोरूप माना जाता है 51 सक्ति पीठों में से एक माजवाला के इस मंदीर में भक्तों की भीड नवरात्र के समय देखने को मिलती है नवरात्री में इस मंदीर में माजवाला की पूजा उमारचना के लिए लोग काफी दूर दूर से अधिक मात्रा में आते हैं अब हम आपको बताने वाले हैं ज्वाला को लेकर पौरानिक कथाओं के बारे में साथ में ही बताने वाले हैं कि यहां कैसे पहुँचे यह सब जानने के लिए वीडियो में अंतक बने रहे और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर दें और आनिक मान्यताओं के अनुसार इस अस्थान पर माता सती का जीब गिर गया था लोगों का कहना है कि यही कारण है कि माता सती ही यहां पर ज्वाला के रूप में विद्वान रहती है यहां पर जल रही ज्वाला को लेकर एक और कहानी बताई जाती है कहा जाता है कि गोरकनाथ माता के बड़े भक्त हुआ करते थे एक समय भूक लगने पर बाबा गोरकनाथ ने माता से बोले कि आप पानी गर्म करके रखिये मैं भीच्छा मांग कर तब तक आता हूँ और बाबा गोरकनाथ भीच्छा मांगने निकल गए ऐसा माइन नहता है कि कभी न कभी गोरक नात बाबाव लोटकर आएंगे तब तक या जौला ऐसे ही उनकी इंतिजार में जलती रहेगी आपको सुनकर बड़ी हैरानी होगी कि इस जौला को बुझाने की कोशिस अकबर भी कर चुका है कहा जाता है कि माजवाला मुखी के बारे में जानने के बाद वो अपने सेना को लेकर जल रही जौला को बुझाने के लिए निकल पड़ा अकबर की सेना ने जल रही जौला को बुझाने की पूरा परियास की लेकिन असफल रहे कहा जाता है कि माता के इस चमतकार को देखकर अकबर भी नतमस्तक हो गया और मा जुआला के इसमें सोने का छटर चढ़ाने के उद्देश से अगले दिन पहुँचा लेकिन मा ने अकबर के सोने के इस छटर को स्विकार नहीं किया और वा छटर नीचे गीर कर अन धातू का रूप ले लिया आज तक कोई भी भूवए ग्यानिक और पूरा ततु विभाग द्वारा इस बात की पुष्टी नहीं हो पाई है कि आखिर या जुआला कब से जल रही है और आगे कब तक जलती रहेगी और या जुआला कैसे जल रही है इन सभी सवालों के जवाब के लिए उन लोगों के द्वारा कई किलो मीटर तक खुदाई भी की गई लेकिन आखिर कार किसी को भी कुछ भी जानकारी नहीं मिल पाया इसलिए इस जुआला के बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता अगर आप फ्लाइट के माध्यम से आ रहे हैं तो आपको बता दे की जुआला देवी मंदीर की सबसे नजदी की हवाई अड़ा गगल है जो जुआला देवी मंदीर से 46 किलो मीटर की दूरी पर इस्ति थे हवाई अड़ा पहुँचकर आप वहाँ से जौला देवी मंदीर के लिए टेक्सी या केब आसानी से ले सकते हैं और अगर आप ट्रेन के माध्यम से आ रहे हैं तो आप पालमपूर रेलोय आस्टेसन पहुँच सकते हैं वहाँ पहुँचने के बाद आप टेक्सी या केब की सुईधा लेकर आप जौला देवी मंदीर पहुँच सकते हैं आसा करता हूँ कि मेरे दिये हुए वीडियो से आप लोगों को कुछ सहायता मिली होगी अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह की नए नए वीडियो अपडेट करता रहूं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राब जरूर कर दे धन्यवाद जय जयता वालिमाता